चलिएगा बच्चों, इसको जल्दी से उड़ा देते हैं। एग्जाम्पल नंबर 6, इसको दो तरीके से बताऊंगा। एक तो ट्रिक्स है, ट्रिक कुछ नहीं है, वो भी कॉन्सेप्ट ही है और वो मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं। तो मैं एक तो अपने कॉन्सेप्ट से बताऊंगा, दूसरा बताऊंगा इसका जो कन्वेंशनल तरीका है एक्चुअल में उससे। तो पहला कॉन्सेप्ट की तरफ चलें या कन्वेंशनल तरीके की तरफ को। तो पहले एक लेंथी मेथड देख लें जिससे नॉर्मली आपको सॉल्व करना है। हालांकि दोनों मेथड में से कोई सी भी मेथड आप लगा सकते हैं अपने एग्जामिनेशन हॉल में। तो चलिए देखते हैं, एग्जाम्पल नंबर 6 है ये, देखो एग्जाम्पल नंबर 6, ठीक है। एसएल का है वो तो आपको अच्छे से पता ही है। इसमें हमसे क्या कह रखा, A body travelling along a straight line traverse one half of the total distance with the velocity of v naught। जितना कहे उतना आप बना लो, अदरवाइज आप मार खा जाओगे। इसने क्या कहा, इसने कहा कि सपोज that ये AB एक पाथ है, इसका कोई मिड है बीच में, let us suppose C, और ये हाफ डिस्टेंस, कितनी डिस्टेंस, हाफ डिस्टेंस को v naught, देखो v naught velocity से ये कंप्लीट कर लेता। जितना इसने कहा मैंने इसको मान लिया, और मैं ये भी मान लेता हूं let us suppose कि ये पूरी 2x है, मैं कुछ भी मान सकता हूं इसको, मैं x भी मान सकता हूं, मैं इसको d भी मान सकता हूं, मैं इसको 4x भी मान सकता हूं, कुछ भी। तो let us suppose ये पूरी कितनी है, ये 2x है, तो ये हिस्सा कितना हुआ, ये x हुआ। तो इसका मतलब x distance travel की है उसने v naught velocity से। आगे क्या कह रखा, the remaining part of the distance, जो डिस्टेंस का बचा हुआ हिस्सा है, was covered with a velocity v1 for the half the time। ये इंपॉर्टेंट है। उसने कहा है कि यहां से यहां तक चला है, C से B तक चला, तो जितना भी टाइम लगा उसका आधा टाइम ले लो। उसके आधे टाइम में सपोज that वो यहां पहुंचा, आधे टाइम में वो यहां पहुंचा, तो इस आधे टाइम को, इसमें लगने वाला टाइम let us suppose कि ये t है, तो ये जो हो गया पूरा t2 हो गया, या t1 मान लो इसको, इसको भी आपने t1 मान लिया। टाइम का आधा समय, पूरे टाइम का आधा समय वो C से D तक गया, ठीक है। और कितनी वेलोसिटी से गया, v2, तो let us suppose कि ये v1 velocity से गया, तो let us suppose कि ये v1 हो गई, और जो बाकी आधा टाइम बचा उसमें उसने v2 velocity से कवर किया बाकी बचा हुआ हिस्सा। अब ये हिस्सा एक दूसरे के बराबर है, ये जरूरी नहीं है, ठीक है। तो यहां से आपने देख लिया, सिंपल सा कुछ नहीं था, आपने सिंपल देख लिया। और यहां let us suppose कि यहां टाइम जो लगा है वो कितना लगा, t लगा। तो एक कन्वेंशनल तरीके से देखो आप, कन्वेंशनल तरीके से क्या देखो, मैं यहां पर टाइम निकालता हूं पहले, तो मैं कहूंगा टाइम टेकन to move from A to C, ये मैंने ले रखे हैं पॉइंट, तो मैं इसी के हिसाब से बता रहा हूँ ए से सी तक पहुंचने में कितना टाइम लगा। तो आपको पता है, क्या पता है, वेलोसिटी is equal to होता, वेलोसिटी is equal to हो जाएगा displacement that is x upon time t। यहां से आप टाइम निकाल लीजिएगा, ये आ जाएगा v, time जब निकालेंगे तो ये हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट अपॉन वेलोसिटी। तो इसको आपने बॉक्स के अंदर बंद कर दिया। तो इस जर्नी में लगने वाला टाइम जो टी था उसकी वैल्यू थी कितनी, x upon we not. क्या मैंने यही लिख रखा? यस, बिल्कुल यही लिख रखा। तो ये वाला टाइम आपने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। अब देखो ये वाली डिस्टेंस कितनी है, ये हाफ, क्या ये हाफ डिस्टेंस है? यस, ये एक्स डिस्टेंस बची, क्योंकि डिस्टेंस तो उन्होंने शुरुआत में कह दिया था, भले ही उस आधी डिस्टेंस के अंदर ये आधे आधे टाइम में V1 और V2 velocity से गए हैं, वो अलग बात है। तो ये डिस्टेंस देखो, अच्छा ये डिस्टेंस किसके बराबर होगी, ये डिस्टेंस x1 के, ये x1 मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं x2। तो ये जो x है, सिंस x जो है ये x1 plus x2 के बराबर है। अब ये x, ठीक है, ये x है और ये x1 plus x2 है। जरा बताओ x1 में लगने वाला टाइम कितना, t1। तो मैं इस डिस्टेंस को निकालूंगा तो मैं कहूंगा इसकी वेलोसिटी इंटू टाइम, क्योंकि डिस्टेंस जो होता है हमेशा वेलोसिटी टाइम के बराबर होता। तो मैं कह रहा हूं कि x1 की वैल्यू बताओ, तो x1 कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा v1 into t1। इसी तरह से x2 की जो वैल्यू हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी बताओ, v2 into t1, क्योंकि टाइम तो दोनों में सेम लगा, ये एज ए क्वेश्चन बोल रहा है, है ना, कि हाफ टाइम जो लगा इसमें लगा और आधा टाइम इसमें लगा, वो आपने टाइम मान लिया कि आधा आधा टाइम जो है वो t1 t, ठीक है भाई, ये x चल रहा है आपका। अच्छा ये x की वैल्यू अगर निकालना चाहूंगा, x ये पूरी हो गई, x ये पूरी हो चुकी है, चाहो तो आप इसको ऐसे भी रहने दे सकते हैं। तो x is equal to कितना आ जाएगा, ये यहां से आपने t1 common ले लिया, ये हो जाएगा v1 plus v2, ठीक है भाई। यहां से आपने क्या करना है, t1 की वैल्यू निकाल लो, तो ये हो जाएगा x upon v1 plus v2। Simple सी बात आ गई, आपने t1 निकाल लिया, सही है। I hope आपको यहां तक समझ में आ गया होगा, कुछ था भी नहीं समझने के लिए यार जो नहीं आएगा, ठीक है भाई। आगे देख लेते हैं, मैं नेक्स्ट पेज की बात कर लेता हूँ। नेक्स्ट पेज पर हम पहुंच के इसको सॉल्व करते हैं। हमसे उसने एक्चुअल में मीन वेलोसिटी जिस है ना एवरेज पूछ रखा पूरे पूरे टाइम में, यहां से यहां तक मूव किया है, उसमें एवरेज वेलोसिटी क्या बनी वो पूछ रहा है, तो वो हम निकाल देते हैं। कैसे निकालेंगे, नेक्स्ट पेज में बिल्कुल एक लाइन में अब निकाल देंगे, आगे को एक दो लाइनें लग सकती है। मैं कहूंगा कि एवरेज वेलोसिटी जो होता है वो होता है total displacement upon total time. क्या ये वाली बात आपको अच्छे से पता? आप कहोगे बेशक आपको अच्छे से पता है। मैं ये कहूंगा कि टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना था, आप कहोगे तुरंत टोटल डिस्प्लेसमेंट ए से बी तक पहुंचने का 2x था। तो मैं कहूंगा ठीक है भाई 2x जल्दी से लगा लो, तो आप कहोगे ठीक है 2x लिख दो, तो मैं 2x लिख दूंगा। मैं कहूंगा टोटल टाइम कितना लगा, तो आप देख के बताओगे टोटल टाइम कितना लगा। इस जर्नी में टाइम लगा है t, और इस वाली जर्नी में टाइम लगा है t1, और इस जर्नी में टाइम लगा है t1, दोनों का टाइम सेम है। तो मैं कह सकता हूं कि C से B तक जो टाइम लगा है वो लगा है 2t1। आप कहोगे बिल्कुल कह दो आप, तो मैं कह दूंगा जो टोटल टाइम हुआ, एक तो हुआ t plus 2t1, ठीक है, आप कहोगे बिल्कुल सही लिखा है आपने। अदरवाइज आप ये भी कह सकते हैं टोटल टाइम लगा है t plus t1 plus t1, तब भी वही बात निकल कर आती, ठीक है भाई। अब देखो सॉल्व करना आसान हो गया। डिस्प्लेसमेंट आपने लिख दिया और आपने t और 2t, देखो t और t1 की वैल्यू आपने निकाल रखी है, 2x को ऐसे ही रहने दो। जरा बताओ t की वैल्यू आपने कितनी निकाली थी, जल्दी से x upon we note रख दो, x upon V naught plus, जल्दी से बताओ आपने t1 की वैल्यू कितनी निकाली थी, x upon v1 plus v2। तो आपने जो t की वैल्यू निकाली, दो ऐसे रह जाएगा, और जो आपने वैल्यू निकाली है वो x upon v1 plus v2, वो आप ऐसे ही लिख दोगे। इसको सिंप्लीफाई कर लो बस, सिंपल सा v average निकल कर आ जाएगा। क्या निकल कर आ जाएगा, सॉल्व करो, 2x को ऐसे ही रहने दो। यहां से देखो इस वाले ब्रैकेट से और इस वाले ब्रैकेट से आप x common ले सकते हो। जब आपने इससे x common ले लिया तो यहां बचेगा 1 अपॉन we note plus ये 2 ऊपर रह जाएगा और नीचे होगा v1 plus v2। ये सिंपल कैलकुलेशन बता रहा हूं, बायो वालों के लिए हो सकता है दिक्कत आए उन्हें, बिल्कुल मत घबराना, मैं सारा का सारा कैलकुलेट करके ही बताऊंगा। वी एवरेज इसको आगे सॉल्व कर लेते हैं, x से x cut जाएगा, ऊपर बचेगा सिर्फ 2 और नीचे क्या रह जाएगा, नीचे एलसीएम ले लो। अब देखो ये एक अलग नंबर है और ये एक अलग नंबर है, जब दो अलग अलग नंबर होते हैं तो उनका एलसीएम उनका मल्टीप्लीकेशन होता। अगर समझ नहीं आए तो आप ऐसे लिख लेना 1/2 प्लस 1/3, इन दोनों के एलसीएम कितना होता है, 6 होता। कैसे पता लगा, दोनों अलग अलग नंबर हैं और कोई भी किसी के भी टेबल में नहीं आता। जब नहीं आता तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करो वो एलसीएम हो जाएगा। तो V naught और V1 plus V2 किसी के टेबल में नहीं आता, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ही क्या कहलाएगा, इनका एलसीएम कहलाएगा। तो एलसीएम जो हो जाएगा वो हो जाएगा V naught V1 plus V2, ठीक है भाई। जब आपने ऐसा किया, जब आप ऐसा कर लेते हो तब आप क्या कहते हो कि भाई 2 3 अब देखो ये 6 कर दिया आपने, तो आप 6 को 2 से डिवाइड कर दो, 2 3 6, 3 बार गया और 3 की मल्टीप्लाई हो जाती है ऊपर, ऐसे 6 को 3 से डिवाइड कर दो, 2 बार गया, 2 की मल्टीप्लाई कर देता हूँ ऊपर। या और एक सिंपल सा फंडा बता देता हूँ, जब इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ही इन दोनों का एलसीएम होता तो इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं, 3 + 2 5, ठीक है। ऐसे ही यहाँ भी आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा v1 plus v2 plus ये हो जाएगा 2v naught, 2v naught upon का थर्ड नंबर सबसे ऊपर चला जाएगा, तो वैल्यू कितनी देकर जाएगा उसको मैं अलग कलर से दिखा देता हूँ। ये हो जाएगा 2 अपॉन का थर्ड नंबर सबसे ऊपर v1 plus v2 और v naught रह जाएगा बिल्कुल अलग। नीचे क्या बचा, नीचे बचा v1 plus v2 plus 2v naught. Guys यही हमारा बिल्कुल आंसर था। आंसर हमारे पास क्या है, यही हमारे पास आंसर है। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ v average जो हो जाएगा एक्चुअल में वो कितना हो जाएगा, 2 v1 plus v2 plus v naught, v naught multiplication में है सॉरी, तो ये सबके सब मल्टीप्लीकेशन में है, v naught अंदर ब्रैकेट प्लस में है, तो ये हो जाएगा v1 plus v2 plus 2v naught, ठीक है। तो यही आपसे पूछ रखा था और ये आपने सॉल्व कर दिया। ये आप एज ए रिजल्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे न्यूमेरिकल मैंने ऐसे देखे जिनके अंदर वैल्यूज दे रखी थी, तो आप डायरेक्ट एक सेकंड में भी आंसर निकाल सकते हैं। एक सेकंड तो नहीं, 4-5 सेकंड लग जाएंगे, डायरेक्ट वैल्यू रखो और आंसर निकल जाएगा। अच्छा, मैंने आपसे कहा कि मैं इसको ट्रिक से भी बताऊंगा, तो ट्रिक से कैसे बता दूंगा, क्या अपनी ट्रिक है? ट्रिक देखो, ट्रिक के बता रही थी, एक्चुअल में ट्रिक होती कुछ नहीं है भाई। अगर आपके फंडे क्लियर हो जाते हैं ना तो वो फिर आप ट्रिक की तरह इस्तेमाल करते हो। कैसे? मैंने आपको एक चीज बताई थी क्लियर कट, मैंने ये बताया था कि अगर आपकी डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस क्या है, सेम है, डिस्टेंस क्या है, सेम, डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस से डिस्प्लेसमेंट, तब आप एवरेज वेलोसिटी का जो फॉर्मूला लगाते हो वी एवरेज, जिसको आप कहते हो ना वी एवरेज, तो वो आप वी एवरेज जो दिखाते हो आप वो क्या दिखाते हो, 2 v1 v2 upon v1 plus v2। क्या ये वाली बात आपको क्लियर है? दूसरा, जब मैंने कह दिया टाइम सेम है, क्या है, टाइम सेम है, linear motion हो रही है, टाइम सेम है, तो वी एवरेज का जो फॉर्मूला था वो ये था v1 plus v2 upon 2। क्या आपको ये वाली बात रिकॉल हुई? क्या आपने ये वाली बात मेरे थ्योरी जब पढ़ाते वक्त आपने इस चीज़ को देखा था? स्पीड के अंदर मैंने ये चीज़ बता रखी है, दोनों केस स्पीड के अंदर एक्सप्लेन कर रखे हैं। अगर नहीं देखे तो सर्च करो preparation adda academic linear motion है ना, motion in a straight line और स्पीड के बारे में सर्च करो, वहां मिल जाएगा आपको। ये दोनों बात आपको याद रख लेनी है। अगर आपको ये दोनों बातें याद हो तो कितनी जल्दी सॉल्व हो जाएगा। देखो हमसे कह रखा था उसने कि यहां से यहां तक गया वो कितने से, बताओ जल्दी से फटाफट, यहां से यहां तक गया वो V naught से, और आधे टाइम में t और t में ये है V1 और ये है V2। अगर आपको ये सब पता है तो देखो सिंपल सा पहले इसको सॉल्व कर लो। टाइम क्या है, सेम है, वेलोसिटी v1 v2 दे रखी है, तो बताओ इनका एवरेज कितना हो जाएगा। टाइम सेम है, टाइम सेम है तो एवरेज कितना हो जाएगा, एवरेज हो जाएगा v1 plus v2 upon 2। तो इसका मतलब यहां पर जो वेलोसिटी मिली आपको वो v1 plus v2 upon 2 milli. Let us suppose कि आपने इसको कह रखा है v dash और यहां कितनी है, v note है। अब मेरे पास एक नया डायग्राम बनेगा, उस नए डायग्राम में क्या होगा, नए डायग्राम में ये होगा कि अब मेरे पास ये भी x बचा और ये भी x बचा, बट यहां पर वेलोसिटी v dash दे रखी है और यहां पर वेलोसिटी कितनी है, v note है। डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम है, तब कौन सा फॉर्मूला लगाओगे आप, 2v1 v2 upon v1 plus v2। तो लगाओ जल्दी से फटाफट, क्या v average, वो टोटल v average निकल कर आ जाएगा। उस v average की वैल्यू कितनी होनी है, क्या 2। अब यहां पर वेलोसिटी कितनी, v note, और यहां पर वेलोसिटी कितनी, v dash, v dash की वैल्यू कितनी है, v1 plus v2 upon 2। नीचे कितना हो जाएगा, नीचे ऐड हो जाएगा v naught plus v1 plus v2 upon 2। कुछ नहीं किया मैंने, हकीकत में सिंपल से ये लिखा है, उसके बाद यहां आया हूं, ये समझाया मैंने आपको करना क्या है इसमें। सिंपलीफाई कर रहा हूं मैं इसको, 2 से 2 कट गया, ऊपर बचेगा v naught v1 plus v2 bracket बंद, नीचे का सॉल्व करो, ये प्लस लग रहा है, ये इसके डिवाइड में है 2, जब इसके डिवाइड में ही पहुंचेगा तो पहले इसे मल्टीप्लाई करेगा, तो 2 v naught plus ये v1 plus v2 ऐसे ही, और अब ये सबके डिवाइड में आ जाएगा 2। अपॉन का थर्ड नंबर कहाँ चला जाएगा, सबसे ऊपर। अपॉन का थर्ड नंबर जब सबसे ऊपर जाएगा तो वैल्यू क्या देकर जाएगा, इसको मैं यहाँ लिख रहा हूँ 2 v naught v1 plus v2, और नीचे क्या रह जाएगा, देखो नीचे क्या रह जाएगा, नीचे सब प्लस में रह जाएंगे, तो आप कह सकते हो v1 plus v2 plus 2 v naught. तो क्या गाइस ये मेरा आंसर और जो मेरा आंसर कन्वेंशनल तरीके से निकल कर आया, क्या ये सेम नहीं है भाई? तो बस ये होता है अगर आपके फंडे क्लियर हैं तो। इसमें आपने बहुत लंबी चौड़ी कैलकुलेशन की, बट इसमें आपने सिर्फ और सिर्फ एवरेज वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट लगाया कि डिस्टेंस सेम होती है तो कौन सा लगाते हैं, टाइम सेम होता है तो कौन सा लगाते हैं। आपने सिंपल सा ये फंडा यूज किया और आपने सही सही तरीके से और सटीक आंसर पर पहुंच गए। चलिए अब आपको ये जितने छह एग्जाम्पल दे रखे थे, 6 के 6 एग्जाम्पल आपने सॉल्व कर लिए। अब बात करते हैं प्रैक्टिस प्रॉब्लम की, वहां शुरू करते हैं। जल्दी से फटाफट आप बने रहिएगा साथ में हमारे।